पुलिस अधीक्षक अमित सांघी ने जिले के गत वर्ष दिवंगत हुए पुलिसकर्मियों के परिजनों से उनके आवास पर पहुंचकर मुलाकात की। SP ने दिवंगत पुलिसकर्मियों के परिजनों से मिलकर बच्चों की शैक्षणिक स्थिति के बारे में भी जाना। अनुकंपा में भर्ती हुए पुलिसकर्मियों को ड्यूटी के साथ पढ़ाई कर आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में भागीदारी लेने के लिए सलाह भी दी। इसके साथ ही पूर्व में आवंटित आवास को पुनः अनुकंपा में भर्ती हुए पुलिसकर्मियों के नाम पर आवंटित किया गया।
ये गत वर्ष 2023 में जिले में दुर्घटना से या बीमारी से जो पुलिसकर्मी दिवंगत हुए थे, आज हमारे, मैं स्वयं भी एडिशनल SP, सीएसपी अधिकारी हमारे जितने भी थे, इनके घरों पर गए और इनकी समस्याओं के बारे में जाना। आ, किसी का मेडिकल बिल का इशू था, किसी का ग्रेचुटी का था और आ, उनके जो पिता के नाम पे मकान थे वो उनके नाम पे आवंटित करने का भी एक आध जगह इशू था। तो वो सारा जितनी जल्दी हो सकता है हम उसे पूरा करेंगे। और ड्यूटी के दौरान जो दिवंगत होते हैं हमारे पुलिस बल के जो सदस्य रहते हैं, उसके बाद तो तुरंत तुरंत कार्रवाई होती है, परंतु बाद में कई बार ऐसा होता है कि उनकी समस्याएँ रह जाती हैं।